नमस्कार दोस्तों, मैं देव आप सबका स्वागत करता हूं All About Pets में। और आज मैं आपको पैरट्स के wing Trimming के बारे में बताऊंगा। एक्चुअली मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि wing Trimming के फ़ायदे क्या होते हैं ट्रेनिंग देने के टाइम पे। और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए जिसमें मैंने ट्रेनिंग के थोड़े टिप्स बताए जिससे आप अपने पैरट्स को जल्दी ट्रेनिंग दे सकते हैं। और उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। साथ में जब ये वीडियो ख़त्म होने वाली होगी उस टाइम पे भी आपको उस वीडियो को जो है देखने का मौका मिल जाएगा, ठीक है। तो उस वक्त काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए कि आप हमें wing Trimming कैसे करते हैं और सही तरीका क्या है वो हमें बताइए, वो हमें दिखाइए। तो आज इसी के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। और इस वीडियो में जो मीडियम साइज़ पैरट्स होते हैं, जैसे सन कॉन्योर्स हो गए, फिर इंडियन रिंगनेक्स हो गए और alexandrine पैरट्स हो गए, कॉकटेल्स आ जाते हैं मीडियम साइज़ में, वैसे स्मॉल्स में आते हैं बट ठीक है, फिर भी कॉकटेल्स और रिंगनेक्स का साइज़ काफ़ी हद तक एक ही जैसा होता है। तो इनके विंग्स कैसे ट्रिम करें जिससे परिंदे को भी ज़्यादा दिक्कत ना हो, ठीक है, और मतलब परिंदा ज़्यादा एग्रेसिव ना हो जाए। पैरट्स क्या होता है कि अगर उनके विंग्स अगर आड़े टेढ़े काट दें हम तो वो ढंग से उड़ नहीं पाते, मतलब एक साइड से उनके ज़्यादा पंख रह जाते हैं, दूसरी साइड से कम पंख रह जाते हैं, तो उनको दिक्कत होती है ग्लाइड करने में, तो उससे वो ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं, ठीक है। और ऐसा भी नहीं करेंगे हम कि मतलब देखने में भद्दा लगे। क्या करते हैं लोग कि पूरे विंग्स ट्रिम कर देते हैं एकदम जड़ से, तो उससे कई बार खून निकल जाता है और मतलब जो पैरट्स होता है उनकी खूबसूरती जो होती है विंग्स की वो एकदम ख़राब हो जाती है। लेकिन मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिससे इनकी खूबसूरती भी रहे इनके विंग्स की, और ये थोड़ा बहुत ग्लाइड कर पाए। मतलब आप अगर रूम में छोड़ रहे हैं तो रूम के एक कोने से दूसरे कोने तक जा पाए, ऊंचा ना उड़ पाए। तो खैर चलिए इस पैरट को जो मैं अभी पकड़ता हूँ, ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे इनके जो फेदर्स हैं वो ट्रिम करना है जिससे इनकी खूबसूरती भी बनी रहे और आपको भी ट्रेनिंग देने में इनको कोई ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने अपने रिंगनेक को पकड़ लिया है, ठीक है, और इसके मैं आपको विंग्स खोल के दिखाता हूँ। पहले तो इसके पूरे विंग्स हैं, ठीक है, और देख रहे हैं आप कि इसके पूरे विंग्स हैं। तो आपको करना क्या है, आपको जो विंग्स दिख रहे हैं और उसमें जो है आपको कुछ लंबी कलियां दिखेंगी एकदम कोने में, जहाँ से मैंने इसको हाथ से पकड़ रखा है, ठीक है। और उसके बाद जो कलियां जो है थोड़ी छोटी छोटी होती जाती है। तो आपने करना क्या होता है, आपने जो है जो थर्ड वाली कली होती है इसकी, ठीक है, पहला और दूसरा मेरे हाथ में जो थर्ड कली आपको दिख रही है, ठीक है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ।
और ये देखिए जो आपको थर्ड कली आपको नज़र आ रही है, मैं आपको हाथ से दिखा रहा हूँ। तो इस कली को छोड़कर बाकी कलियों को जो है आपने काट देना है। और काटना भी कैसे है, जो कलियों की जो लंबाई होती है, ठीक है, उसके हाफ हाफ उनको काट देना है। जैसे कि मैं आपको हाथ से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरा अंगूठा जैसे मूव कर रहा है तो आप देख रहे होंगे कि जितनी लंबाई उनकी है, ठीक है, तो उससे उसके आधे पर मैं काट देता हूँ। सपोज़ कीजिए कि उसकी अगर जो कली है उसकी लंबाई अगर 4 इंच है तो मैं उसको 2 इंच से काट दूंगा और उसकी 2 जो है इंच की कलियां बच जाएंगी, ठीक है। और आपको जो थर्ड जो कली है उसको अनटच रहना है, मतलब थर्ड कली को बिल्कुल नहीं काटना है। उससे क्या है कि किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने उसके फेदर्स ट्रिम किए, और आप जो आपका पैरेट है वो भी खूबसूरत लगेगा दिखने में। तो गाइज़ अभी मैं अपने जो है एक भाई के घर आया हूँ, ठीक है। मैं हमारा एक दोस्त है प्रदीप भाई हैं, उनके घर पे जो है 2 मेल्स हैं, एक बड़ा है एज में और एक छोटा है। मैं इनकी वीडियो में पहले ही बना चुका हूँ, ठीक है। तो उन्होंने जो है विंग्स ट्रिम कर रखे हैं जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही, और आपको देख के लगेगा नहीं कि इनके जो पैरट्स हैं इनके विंग्स जो है ट्रिम्ड हो रखे हैं। आपके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो आप समझ नहीं पाएंगे। जब आप फर्स्ट लुक से देखते हैं तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि इन्होंने जो है विंग्स काट रखे हैं। वैसे लोग क्या करते हैं कि लोग जो है एकदम लास्ट वाली कली छोड़ देते हैं, ठीक है, तो उससे लगता है कि हाँ हमने भाई फेदर्स जो है ट्रिम करें, और वो कली दिखने में उतनी अच्छी भी नहीं लगती। तो खैर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि इन्होंने कैसे ट्रिम अपने पैरेट के फेदर्स को। तो चलिए इनमें से मैं आपको एक पकड़ के दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे हाथ में एक पैरेट, और इस पर मैं आपको दिखाता हूँ इन्होंने क्या किया। इन्होंने भी जो है इसकी थर्ड जो कली है, ये मेल है, ठीक है, ये बड़ा वाला मेल है, मैंने इस बड़े वाले मेल को निकाला है। और इन्होंने देखिए थर्ड वाली जो कली है, थर्ड वाली जो कली है उन्होंने छोड़ दी है, और बाकी जो फेदर्स है वो इन्होंने काट दिए हैं, ठीक है। देख रहे हैं आप, जो बाहर जो निकले हुए फेदर्स थे उन्होंने इसे जो है आधा आधा काट लिया, और थर्ड वाली जो कली है वो एकदम नॉर्मल छोड़ दिया है। और उन्होंने दूसरे जो उनका दूसरे साइड का जो पंख है, मतलब ये तो लेफ्ट साइड था, और जो राइट साइड वाला पंख है राइट साइड में भी उन्होंने यही किया है कि जो थर्ड वाली कली है वो छोड़ दी उन्होंने, और जो बाकी का जो लेफ्ट मतलब और जो बाकी जो मतलब फेदर्स थे और बाकी जो कलियाँ थी उन्होंने काट दिया था। खैर मैं आपको लेफ़्ट वाले जो फेदर्स हैं, लेफ़्ट वाले साइड की जो विंग्स है वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो खैर आप अभी देख सकते हैं कि ये देखिए इन्होंने जो है पहले के दोनों फेदर्स काट दिए, तीसरा फेदर जो है तीसरी जो कली है वो छोड़ दी, और बाकी जो फेदर्स है वो आधे ट्रिम कर दिए अपने लेंथ के हिसाब से, ठीक है। आप इसको छोड़ देते हैं केज में।
तो गाइज I hope आपको ये वीडियो जो है पसंद आई होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि जो फेदर ट्रिमिंग है वो कैसे करनी है आपको, जिससे जो पैरट है उसका वो मतलब उसको ज़्यादा दर्द ना हो, मतलब उसको तकलीफ़ ना हो और वो देखने में भी खूबसूरत लगे, साथ में आप उसको ट्रेनिंग भी अच्छी दे पाए। तो इस वीडियो को जो है लाइक करना ना भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए, देखते रहिए all about pets. Thank you.